Hello cadets, Jai Hind to everyone. Once again you're most welcome in your channel ARMY BOYS GYAN SAGAR. So हम लोग आज वो वाला पेपर को देखेंगे जो 18 फरवरी को एग्ज़ाम कैंसिल हुआ। ओके, NCC C CERTIFICATE 2024 का पेपर 18 फरवरी जो कैंसिल हो गया। ओके, एंड आइए चलिए देखते हैं। इसमें ना बहुत सारे क्वेश्चन मिस्टेक थे, किसी में ऑप्शन गलती थे या फिर किसी में क्वेश्चन में भी थोड़ा सा मिस्टेक था। ओके, सो चलिए देखते हैं। सो सबसे पहले हम लोग आज के वीडियो में पार्ट 4 देखेंगे। ओके, पार्ट फोर, पार्ट 4 में क्या क्या है, आर्मी Specialized Subject 110 नंबर का है। And in this video we will cover part 4 and next video में जो पूरा Common subject है उसको हम लोग कंप्लीट करेंगे। ओके, सो सबसे पहले क्या है टॉपिक पार्ट 4 में, आर्म्ड फोर्सेस। आर्म्ड फोर्सेस में, अ, ओके, पहला क्वेश्चन है write down names of gallantry award. आपके पास भी वो पीडीएफ होगा, आप उसको भी खोल के क्वेश्चन सब मैच कर सकते हैं। सेम क्वेश्चन क्या है, write down names of gallantry award, वीरता पुरस्कारों के नाम लिखें। एंड यस, एंड वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। मैं आपको आंसर के साथ साथ कुछ, अ, टिप्स भी या फिर कुछ एक्स्ट्रा बताऊंगा जो आपको कैसे आपको लिखना चाहिए आंसर। ओके, क्या क्या छोटे छोटे चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए जिससे आप एक अच्छे से लिख सकोगे। आपका अगर कॉपी कितना भी हार्ड चेक हो, नंबर नहीं कटेगा। ओके, सो सबसे पहले क्या पूछा, write down names of gallantry award, वीरता पुरस्कारों के नाम लिखें। ओके, भारत में कितने तरह के वीरता पुरस्कार होते हैं? सो सबसे पहले 2 टाइप्स ऑफ गैलेंट्री अवार्ड होते हैं भारत में। पहला war time gallantry award and दूसरा peace time gallantry award. Okay, and war time gallantry award क्या क्या होते हैं? परमवीर चक्र, महावीर चक्र एंड वीर चक्र, ये तीन होते हैं वॉर टाइम जो युद्ध के क्षेत्र में दिया जाता है लड़ाई के दौरान। ओके, एंड सेकंड है पीस टाइम गैलेंट्री अवार्ड, शांति के क्षेत्र में। ओके, क्या क्या दिया जाता है? अशोक चक्र, कीर्ति चक्र एंड शौर्य चक्र। ये, अ, इस दो तरह के गैलेंट्री अवार्ड भारत में दिए जाते हैं वीरता पुरस्कार। ओके, आई होप ये क्लियर हो गया होगा। आप भी अपना आंसर जरूर लिखिएगा, फिर इसमें से मैच कीजिएगा। यहाँ का आधा आंसर और अपना आधा आंसर लेके आप एक नया आंसर बना सकते हो जो और अच्छा होगा ल-, आ, लिखने में एंड सुनने में भी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, what do you understand by war, explain in short. युद्ध से आप क्या समझते हैं, संक्षेप में बताइए। मे बी आपका आंसर मेरा आंसर थोड़ा अलग हो सकता। आपको क्या करना, यहाँ का कुछ आंसर और अपना कुछ आंसर मिला के एक नया आंसर लिखना है। इससे क्या होगा, आपका जो कॉपी है एंड आपका जो आंसर है वो सबसे अलग होगा और ये बहुत ही हेल्प करता है। आपका कॉपी जितना अलग होगा दूसरों से, ओके, सो आपको नंबर उतना अच्छा मिलेगा। Okay, so what do you understand by war, युद्ध से आप क्या समझते हैं? ऑफ, uh, पॉइंट नंबर 1 क्या है, war is generally defined as a violent conflict between स्टेट और नेशन, दो स्टेट और नेशन के बीच के जो हिंसक झगड़ा होता है उसी को वॉर कहते हैं। एंड, uh, इसमें आप अपना ये भी ऐड जरूर करें। एंड बी नंबर क्या है, nowadays war is happening in two place. पहला ग्राउंड में होता है, एक तो ग्राउंड में वॉर होता है ओपन प्लेस कहीं भी, अ, युद्ध के क्षेत्र में, and second in social media. You can see nowadays more over war are happening in social media. Social media में बहुत वॉर होते हैं, कोई इसको ये बोल दिया, कोई इसको ये कर दिया, ओके, ये कोल्ड वॉर जैसा सोशल मीडिया में होता है। नंबर क्या है, a war could be extreme violent destruction and mortality. Okay, यहाँ तक हो गया। एक वॉर कैसे हो सकता है, एक बहुत ही ज़्यादा हिंसक, पूरा तहस नहस हो जाएगा एंड बहुत सारे लोगों की मृत्यु भी होती है एक वॉर से। ओके, आप इसमें एग्जाम्पल भी ऐड कर सकते हो। रिसेंट में रसिया यूक्रेन वॉर हो रहा एंड और भी रिसेंट में इसराइल हमास अभी जो करंटली हो रहा है, ये दो वॉर। इस तरह से आपका आंसर ना यूनिक बनता है दूसरों से। ओके, आपके मान लेते कॉलेज में 40 बंदे हैं, 40 में से 5 से 6 जन ये एग्जाम्पल लिखेंगे, बाकी 35 नहीं, तो आपका आंसर ऑब्वियसली उनसे अलग बनेगा। ओके, सो इस तरह का एग्जाम्पल जरूर ऐड करें जहां आप ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट थर्ड नंबर क्या है, थर्ड नंबर देखते हैं हमारा आर्म फोर्स में क्या है। Write down the names of army command. Army command, सेना कमांड के नाम लिखिए। ओके, सेना कमांड कितने तरह के होते हैं, I think ये 2 नंबर का पूछा गया था। This are the 7 army command which are, there are 7 तरह का आर्मी कमांड है। Northern command, southern command, eastern command, western command, training command, central command and south western command. Remember, आपको बस नाम पूछा है, बहुत लोग इसका हेडक्वार्टर भी लिख देंगे। अगर आप हेडक्वार्टर लिखोगे तो मैं बोलूँगा वो वेस्ट ऑफ टाइम होगा बस, और नंबर एक्स्ट्रा नहीं मिलने वाले। अगर इतना लिखोगे तो भी आपको सब, अ, 2 नंबर जरूर मिलेगा। ओके, एंड वॉर ऑफ आप लिख सकते हो वो अगर आपको मन है। एंड, uh, नेक्स्ट है write any 2 service of Indian army. Service मतलब क्या, यहाँ सर्विस का मतलब वो आपका सपोर्टिंग आर्म ही पूछा गया है, सपोर्टिंग आर्म्स। ओके, जो सपोर्टिंग आर्म आपने पढ़ा है वही है सर्विस। दो वो सेवाओं के नाम, 2 लिखने बोला, आप 3 लिख दीजिएगा। ओके, एंड रिमेंबर, अगर आप बस इसमें खाली A S C, A S C, A M C या ए ओ सी लिख दोगे तो आपको 2 नंबर नहीं मिलेगा, आपको थोड़ा सा लिखना होगा उसके बारे में। जैसे आप देख सकते हो क्या है ये army service corps A S C क्या होता है, responsible for providing logistic support. Okay, and next है A M C army military corps, क्या होता है, responsible for providing medical support. Okay, जो मेडिकल सपोर्ट किसी को इंजरी हो जाता है तो उसको ए एम सी प्रदान करता है। Next army ordnance corps A O C, responsible for material support. And electronic and mechanical engineer E M E, design development of weapon system, जो वेपन का डेवलपमेंट डिजाइन, ओके, ये सब ई एम ई करता है। इस तरह का मैंने 4 लिख के दिया हूँ, आप एग्जाम में 3 ही लिखिए, क्योंकि ये भी I think 2 number का पूछा था और उसने नाम पूछा था। अगर आप ओनली नाम लिखोगे ना तो मे भी आपको नहीं मिलेगा पूरा मार्क्स, थोड़ा सा आपको डिटेल में बताना है। नेक्स्ट है, क्योंकि ये सी का भी पेपर है, I think यही इतना ही था आर्म फोर्स में। नेक्स्ट हमारा है Map reading. Okay, next question क्या है, मैप रीडिंग। चलिए देखते हैं। मैप रीडिंग में अराउंड ये थर्टी नंबर का टॉपिक है जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, आपको कन्वेंशनल साइन भी बनाना था। ओके, अब बैटल फील्ड का कन्वेंशनल साइन आई होप आप सबों को आता है, क्या उल्टा सिक्स करके इस तरह से बना देना, this is a battle field. And hospital का क्या होगा, हॉस्पिटल का एक डिब्बा बनाना, फिर अंदर में एच लिख देना, this is your hospital. And river, river क्या करेगा आप, रिवर कैसे बहता, स्ट्रीम बना देना है। Okay, this is your river. And आप एरो मार्क भी दे सकते हो इधर, अगर आप इधर एरो दे रहे हो तो आपका पानी इधर बह रहा है, ठीक है। एंड रिवर को हम लोग ब्लू कलर से दिखाते हैं मैप में। आई होप आपको ये तीनों क्लियर हो गया। नेक्स्ट इसमें बहुत सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन है। ओके, सिक्स नंबर क्या है, give details of information shown in a map. मानचित्र पर दिखाई जा, गई जानकारी का विवरण दे। ओके, मैप में क्या क्या तरह के डिफरेंट डिफरेंट चीज़ देखने को मिलता है, मैप में क्या क्या होता है, बहुत सारे चीज़ रहते हैं। कुछ लिखना है आपको अराउंड ये सिक्स नंबर का या सिक्स नंबर का था, आई एम नॉट श्योर, आप देख लीजिएगा एक बार। आ, क्या है, एक वाटर बॉडीज, सबसे पहले वाटर बॉडीज देखते हैं कैसे आपको लिखना है। ओके, आप यहाँ से आइडिया लिख सकते हो और आप अपना एक आंसर और अच्छे से बना सकते हो। क्या है water bodies, these are included ocean, seas and river. Water bodies क्या क्या होता है, ओशियन होता है, सीज, रिवर। एंड इसको किस कलर में दिखाया जाता है, shown by blue colour. Okay, and इस तरह से आप बहुत ही अच्छे से आंसर लिख सकते हो, ब्लू कलर से दिखाते हैं। फिर रोड्स, रोड भी होता है मैप में, this include highway, state road. Okay, और रोड को हम लोग रेड कलर से दिखाते हैं। नेक्स्ट एलिवेशन, एलिवेशन का मतलब क्या होता है, टोपोग्राफी भी बोल सकते हो। This include mountain, hills and valleys. Okay, और इसको कौन सा कलर से दिखाते हैं, ब्राउन कलर। ओके, आप आ, देख सकते हैं इसको हम लोग ब्राउन कलर से दिखाते हैं। ओके, एंड नेक्स्ट है फॉरेस्ट और पार्क। फॉरेस्ट और पार्क क्या होता है, दिस इंक्लूड नेशनल पार्क भी हो सकता है, स्टेट पार्क भी हो सकता है। एंड इसको हम लोग ग्रीन कलर से दिखाते हैं। बस सिंपली इसमें आपने जो कलर याद किया था उसको भी लिख पाओगे और आप थोड़ा एक्स्ट्रा भी लिख दीजिएगा। नेक्स्ट है E number, town and cities. This include names of a town and cities, it's shown by the black colour. Town and city को हम लोग ब्लैक कलर से दिखाते हैं। ओके, आप इसमें और भी अपने से बहुत कुछ ऐड कर सकते हो। ओके, एंड ये तो एक तरह का आपको बेसिक आइडिया मिल गया। इसमें आप अपने से आप इसको और बढ़ा के थोड़ा लिख सकते हो अगर आप चाहो, अदरवाइज इसमें भी आपको पूरा मार्क्स मिल जाएगा। आपने क्योंकि एक कलर ऐड करके रखा हुआ तो आपका जो आंसर है वो अलग डेफिनेटली अलग बनेगा। ओके, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं seven number, Write the types of north. North मतलब उत्तर का प्रकार लिखिए। उत्तर के कितने प्रकार होते हैं? हम लोग सब जानते हैं उत्तर के तीन प्रकार होते हैं। क्या क्या? एक true north, magnetic north and grid north. True north क्या होता है? जो हमारे रियल लाइफ में नॉर्थ पोल का डायरेक्शन होता है उसी को बोलते हैं ट्रू नॉर्थ, यानी कि direction of north pole from the observer. हम लोग जिधर से देख रहे हैं, जो ऑब्जर्वर है उसका जो नॉर्थ पोल है वो है ट्रू नॉर्थ। मैग्नेटिक नॉर्थ क्या होता है? It is the point to which an accurate compass needle point when freely suspended. जब आप एक कंपास को फ्रीली सस्पेंड कर दोगे, फिर जब कंपास का निडल जिस साइड में शो करेगा वो है मैग्नेटिक नॉर्थ। क्लियर है? Next grid north. Grid north क्या होता है? It is the direction to which one north south grid lines on a map point. Okay, ये तीन तरह के नॉर्थ होते हैं, true north, magnetic north and grid north. And ये भी पूछ सकते हैं कितने तरह के नॉर्थ होते हैं अब नेक्स्ट पेपर में। एट नंबर, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन था। What is a service protractor and how it is used. Service protractor क्या है, इसका उपयोग कैसे किया जाता है। ओके, एंड आपको इसका आंसर सबका अलग-अलग में भी हो सकता है। पहला, आ, पहला पॉइंट क्या है? Service protractor made of plastic और wood in a rectangular shape. Okay, service protractor plastic का होता है या फिर लकड़ी का भी बना हो सकता है, एक रेक्टेंगुलर शेप में। नेक्स्ट है सर्विस प्रोटेक्टर का लेंथ सिक्स इंच रहता है एंड ब्रेथ टू इंच। आप बहुत सारे कैडेट इसको, अ, एक लाइन में भी लिख सकते हो पैराग्राफ जैसे, but I would suggest you आप ऐसे पॉइंट वाइज लिखिएगा तो इसमें अच्छा, अच्छा लगता है देखने में भी और पढ़ने में भी सुविधा होता है। It is use for measuring bearing on the map. Service protractor का यूज किया जाता है बेयरिंग मतलब डिग्री निकालने के लिए मैप में। अब इसका यूज कैसा होता है, method of using. Okay, for measuring bearing of zero to eighteen one eighty, zero से एक सौ अस्सी डिग्री तक का बेयरिंग निकालने के लिए हम लोग सर्विस प्रोटेक्टर को, अ, ईस्टिंग लाइन पर रखते हैं। ओके, फिर second, for measuring bearing of एक सौ अस्सी से तीन सौ साठ degree put service protractor towards the left side of the mark. जो मार्क रहता है उसका लेफ्ट साइड में रखते हैं, वन एट, अ, वन एटी से अधिक का जब बेयरिंग होता है। नेक्स्ट है draw the line before measuring the bearing. Measuring मापने से पहले वो लाइन को हम लोग मिला देते हैं। ओके, आ, ये हो गया how to use and service protractor क्या। इसके अलावा आपको एक एक्स्ट्रा मैं बता देना चाहता हूँ, आ, आप वो भी ऐड कर सकते हो। सर्विस प्रोटेक्टर में जो डिग्री जीरो से वन एटी होता है ना, ये बाहर की तरफ होता है। ये पूछा जाता है प्रैक्टिकल में या कहीं भी, आप ये भी ऐड कर सकते हो। जो जीरो से एक सौ अस्सी डिग्री होता है वो सर्विस प्रोटेक्टर में बाहर की तरफ होता है और एक सौ अस्सी से तीन सौ साठ डिग्री वो अंदर की तरफ होता है। क्लियर है?
ये भी आप ऐड कर सकते हो इसमें अपने से। नेक्स्ट है नाइन नंबर देखते हैं हम लोग। Write any two parts of compass. Compass के कहीं दो भागों का नाम लिखना है, तो आपको दो ही नहीं लिखना, दो से ज़्यादा लिखना है। कंपास के विंडो हो गया, prism, tongue notch, lubber line, dial या डायरेक्शन मार्क। दो पूछा आप छह लिख दे चलेगा। ओके, आप अगर दो ही लिख देते तो इसलिए बात आपको वन नंबर मिलता। नेक्स्ट है व्हाट इज अ मैप, एक मैप क्या है, तो सब सक जाओगे। आई थिंक ये टू नंबर का था क्वेश्चन, यस। अब मैप एक प्लेस का ग्राफिकली और सिंबॉलिक, किसी ग्राफिकली मतलब उसके जो अप टोपोग्राफी है उसको एक जगह पे, सिंबॉलिकली सांकेतिक चीज़ों को भी एक जगह पर दिखाना, इसको हम लोग मैप कहते हैं। और ये एक फ्लैट सरफेस पे बनाया जाता है। ओके, एंड मैप शोज करता है road, building, forest, river and lakes. Clear है, this is the definition of map. ध्यान से देखते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, how many types of map are there. Map के कितने प्रकार होते हैं, टू, फोर, सेवन या एट। इसमें कैडेट कंफ्यूज होंगे सर, आ, बहुत लोग कंफ्यूज होंगे आफ्टर द आंसर. मैप के कितने प्रकार होते हैं, राइट आंसर है सेवन। कितने होते हैं, सेवन। मैप के सेवन टाइप्स होते हैं एंड बहुत कैडेट में भी बोलेंगे एट टाइप्स होते हैं, बट रिमेंबर मैप के सात प्रकार होते हैं। नेक्स्ट है by which medium can you tell the correct north without a compass. Twelve number देखिए, बिना कंपास के आप नॉर्थ कैसे पता लगाओगे। Option A pole star, service protractor, scale या पॉइंटर स्टाफ। सर्विस प्रोटेक्टर का यूज हम लोग नॉर्थ निकालने के लिए थोड़ी करते हैं, स्केल से भी नहीं होता, पॉइंट पॉइंटर स्टाफ नो। तो राइट आंसर है पोल स्टार, मतलब ध्रुव तारा। ओके, ट्वेल्व का ए नंबर पोल स्टार। आप लोगों को पता होगा ध्रुव स्टार नॉर्थ साइड में निकलता। Next thirteen number, one measuring between easting line and northing line on a map is called. मानचित्र में पूरब और उत्तर दिशा के बीच एक वर्ग बनता है। ओके, जब आप ईस्टिंग लाइन नॉर्थिंग लाइन खींचते हो ना, ईस्टिंग लाइन और नॉर्थिंग लाइन जब खींच देते हो तब उसमें से ये जो स्क्वायर बन रहा है ना, इसको क्या बोलते हैं पूछा, तो उसको बोलते हैं ग्रीड। ओके, क्या बोलते हैं, ग्रीड। तेरह नंबर में ग्रीड होगा। चौदह number, grid made on map by easting line and northing line is called. जो ग्रीड के से ईस्टिंग लाइन नॉर्थिंग लाइन का जो जाल होता है ना, उसको क्या बोलते हैं, सेम उसका भी आंसर होगा ग्रीड। ओके, बेयरिंग तो होगा नहीं। एंड ग्रेटिलुआ होता है एक पॉइंट जहां पर हम लोग पोजीशन निकालते हैं। ओके, ग्रेटिलुआ, अर्थ का कोई पोजीशन लेते हैं तो हम लोग ग्रेटिलुआ कहते हैं। राइट आंसर होगा ग्रीड। नेक्स्ट है fifteen number, full form of map GR. Map में जो जीआर होता उसका पूरा नाम क्या होता, grid reference, grid reading, group reading या ग्लोबल रेफरेंस, सबको पता होगा। पंद्रह का होगा A number, grid reference. Okay, ग्यारह नंबर का ऑप्शन सी होगा, सात तरह के मैप होते हैं। ट्वेल्व नंबर का option A pole star, thirteen number का ग्रिड, फोर्टीन नंबर का भी ग्रिड होगा एंड फिफ्टीन नंबर का grid reference option A. Okay, I hope ये भी क्लियर हो गया होगा। एंड नेक्स्ट सिक्सटीन नंबर क्या है, full form of GPS. GPS का फुल फॉर्म क्या होता है? इसमें तीन ही ऑप्शन दिया हुआ था पेपर में, global positioning system, global planning system या ग्रिड पोस्टल सिस्टम। जीपीएस क्या होता है? ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, सिक्सटीन का ए। सेवनटीन, बैक बेयरिंग ऑफ 135 डिग्रीज, 135 डिग्री का बैक बेयरिंग क्या होगा? सो, पहले मैं आंसर बता दूं, 135 डिग्री का होगा ए नंबर 315, 315। ओके, बैक बेयरिंग आपको तो पता होगा, अगर बेयरिंग 180 से कम है तो हम लोग उसमें 180 ऐड कर देते हैं। अगर बेयरिंग दो सौ, एक सौ अस्सी से ज़्यादा दिया हुआ है, ओके, 180 से ज़्यादा देगा तो हम लोग उसमें एक, एक सौ अस्सी घटा देते हैं। Next 18 number, compass has degree reading between. Compass में डिग्री रीडिंग किसके बीच होता है? 0 से 180, 0 से 360, एक, 0 से 45 से 0 से 170। राइट आंसर है 0 से 360। कंपास में जो डिग्री होता है 0 से 360 तक निकाला जाता है। तो 16 नंबर का आंसर क्या होगा? ए ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम। 17 का भी ए 315 डिग्री होगा एंड 18 का बी 0 से 360 डिग्री। क्लियर है? ये सब, अ, थोड़े ठीक थे। नेक्स्ट हम लोग ये हो गया मैप रीडिंग भी कंप्लीट हो गया। अब F C B C field craft and battle craft. Okay, चलिए इसमें देखते हैं। इसमें एक क्वेश्चन था जो मुझे लगा इस टॉपिक में नहीं होना चाहिए था। चलिए पहले देखते हैं। ये आई थिंक 6 नंबर का पूछा गया था। जनरली ये दो तीन सौ नंबर का पूछा जाता है। क्या वाई थिंग्स आर सीन, चीज़ें क्यों दिखाई देती है। अब, अब इसका सबको पता है six S and one M से। अब अगर आप खाली six S and one M लिखोगे तो आपको 1 नंबर मिलेगा। अब आप उसको डेफिनेशन भी लिखना होगा कि six S and one M क्या होता है। So we can understand this with six S and one M. Six S का भी लिखना है, सबका अलग अलग डेफिनेशन लिखना है, शेप का, साइज का, साइन का, शेडो का, सिल्ड आउट का एंड मूवमेंट का। ओके, सबको आपको थोड़ा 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 लिखना होगा। ज़्यादा भी लिखोगे तो, अ, उतना भी ज़्यादा नहीं लिखना कि जिससे आपका पूरा टाइम वेस्ट चल जाए इसी क्वेश्चन में। ओके, तो थोड़ा थोड़ा लिख के, थोड़ा इन द सेंस कि जैसे शेप क्या होता है, many things can be recognised through their shape, specific shape. हम लोग चीज़ों को कैसे पहचानते हैं? कभी कभार अगर आंख बंद है तो भी हम लोग पहचान लेंगे। अपने फ़ोन को अगर कोई टच करने बोले कि बिना आँख के हम लोग पहचान लेंगे। क्यों? क्योंकि उसका एक शेप अलग है, स्पेसिफिक शेप की वजह से। कोई आपको हाथ में कोई एक बुक देगा, कोई फ्रूट पकड़ा देगा तो आप उसको पहचान लोगे क्योंकि उसका शेप अलग होता है, इस वजह से। नेक्स्ट साइज, साइज के वजह से भी हम लोग पहचान लेते हैं कि कोई सामान बड़ा है या छोटा है।
साइन, अब साइन तो our eyes are very much sensitive towards the sign. हमारा अगर कहीं से भी कुछ थोड़ा भी चमक हा-, दिखता है ना, साइड से भी पार हो तो हमारा आंख उधर चल जाता है, ये ध्यान चल जाता है, तो साइन को बहुत जल्दी रीड कर लेता है। शैडो, शैडो भी अट्रैक्ट करता है, most even can not be seen. अगर आप छुपे हो आपका शैडो दिख रहा है तो पता चल जाएगा कि वहाँ कोई एनिमी है। एंड सील्ड आउट क्या होता है, contrast colour capture the attention. जो, अ, सील्ड आउट को आप रिलेट कर सकते हो कैमोफ्लेज टॉपिक से। अगर आपका कलर सराउंडिंग के अकॉर्डिंग नहीं मिलेगा तो फिर आपको दिखाई अ, दी, ऑटोमेटिकली आप दिख जाओगे। सपोज आप ग्रीन कलर का, आप भी ग्रीन कलर का पहने हो तो आप डेफिनेटली हो आप कैमोफ्लेज हो जाओगे वहाँ। अदरवाइज आप ग्रीन कलर का है, आप वहाँ पर रेड कलर पहने होगे तो डेफिनेटली आप दूर से ही दिखे जाओगे। ओके, ये हो गया सील्ड आउट। मूवमेंट, मूवमेंट क्या है, अब मूवमेंट तो सबको पता है, हलचल, थोड़ा भी हलचल होता आ, हमें हमारी आंखें मतलब पता, पता डिटेक्ट कर लेती है कि कुछ हुआ है यहाँ। ओके, तो ये इनसे वजह से हमें चीज़ें दिखाई देती है। ओके, आई होप ये आंसर क्लियर हो गया होगा। अब आप अपने से भी इसको और एलेबोरेट करके लिख सकते हो। एंड अल्फा लाना है तो आपको आंसर थोड़ा तो अपने से भी ऐड करके लिखना ही पड़ेगा। रीज़न, आपको अपना कॉपी थोड़ा सा अलग बनाना है दूसरों से। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें देखते हैं 20 number, give methods of judging distance. दूरी मापने की विधियां लिखें। दूरी मापने की विधियां लिखें। अगर नाम लिख के छोड़ दोगे, सोच रहे हो आपको फुल मार्क्स मिलेगा, मे बी, अ, एक नंबर काटा जाए। अगर आप थोड़ा थोड़ा लिख दोगे भी ना क्या होता है तो आपको पूरा मार्क्स कोई नहीं, अ, काट सकता है। पूरा मार्क्स देने से कोई नहीं काट पाएगा आपको। क्या है, पहला सबको पता है छह तरीके होते हैं। यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट मेथड, इसमें क्या करते हैं, we take approximately 100 yards in the method. Unit of measurement method में हम लोग 100 यार्ड लेते हैं, फिर उसको मल्टीप्लाई करते जाते हैं। सेकंड है अपीयरेंस मेथड। आप अपीयरेंस मेथड को थोड़ा और डिटेल में पढ़ लीजिएगा, उसमें इंपॉर्टेंट चीज़ दिया हुआ। Same object appear differently at different position, मतलब जितना दूरी बढ़ता है उतना ऑब्जेक्ट का विजिबिलिटी घटता है, ये सामने आता है तो बढ़ता है, बस वही है। इसको आप बुक में देख लीजिएगा डिग्री के साथ, मतलब डिस्टेंस के साथ। ब्रैकेटिंग मेथड हो गया, सेक्शन एवरेज मेथड, की रेंज, हाल्विंग मेथड, ये सब छह तरह के होते हैं। जजिंग डिस्टेंस आप थोड़ा थोड़ा लिख दोगे, जैसे मैंने थोड़ा थोड़ा लिखा हूँ, इससे आपको क्या है कि फुल मार्क्स देने से, अ, कोई नहीं रोक सकता, इसमें आपको फुल मार्क्स डेफिनेटली मिलेगा अगर आप थोड़ा थोड़ा डेफिनेशन करके लिख दोगे। 21 number, names any 3 types of knots. Knots मतलब गांठ, जो हम लोग बांध-, बांधते हैं ना किसी चीज़ को गांठ, अ, ओके, तीन तरह के नॉट्स लिखना है, तीन, कोई भी तीन, बुक में तो आराम से दस पंद्रह दिया हुआ था, नॉट से भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं एक दो को। तो पहला है seat band, seat band, okay, ये एक तरह का बांधना है। This knot is tied to join two ropes of unequal thickness, दो रॉप है अलग अलग थिकनेस का, उसको बांधने के लिए सीट बैंड यूज होता है। Reef knot, this knot is tied to securely join two ropes of equal thickness. Okay, अब अनइक्वल थिकनेस के लिए हम लोग सीट बैंड का यूज़ किए और इक्वल थिकनेस के लिए, इक्वल थिकनेस के लिए हमने रीफ नॉट यूज़ किया, सॉरी। एंड नेक्स्ट है थंब नॉट। थंब नॉट क्या होता है? Thumb knot, this knot tie to make a stop on a rope and, एक स्टॉप uh, हम लोग थंब के मदद से भी रस्सी को बांधते हैं, आपको अगर आप एक्सपीरियंस है practically. So this knot tie to make a stop on a rope end, मतलब इस रोकने के लिए हम लोग थंब का यूज़ करते हैं, थंब नॉट का। ट्वेंटी सेकेंड नंबर क्या, what are the sequence of indicating target. Target लक्ष्य को बताने का क्रम क्या है, लक्ष्य इंडिकेटिंग टारगेट क्या है? The easy way to remember the sequence is to remember the group grade. Grade को अगर याद रखोगे तो आप लक्ष्य को इजीली बता सकते हो। क्या क्या है, जी से डिजिग्नेशन ऑफ ग्रुप, पहले कौन सा टाइप का ग्रुप है उसको पहचानना, फिर आपको आर से रेंज पहचाना, ए से एड, एड मतलब मदद होता है, एंड डी से होता है डिस्क्रिप्शन। ओके, ये है चार तरीके से टारगेट को बताने का, ये भी इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है। नेक्स्ट है जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन था ना, ये मुझे थोड़ा नहीं, ये नहीं, इसके बाद होगा I think. Name any two parts of seven point six two M M S L R cleaning rifle cleaning kit. S L R को सफाई करने वाले कोई भी दो किट का नाम लिखना है, तो दो तो दो पूछा है तो आपको दो से ज़्यादा ही लिखना है ना, आपको तो पाँच तक तो याद ही है, मैंने बहुत बार कहा याद करने। पुल थ्रू, ऑयल बॉटल, चिंदी, गैस रेगुलेटर, कॉम्बिनेशन टूल, आप चिंदी के साइज भी लिख सकते हो फोर इंटू टू इंच करके। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये है डिफाइन द टर्म लैंडमार्क, भूमि चिन्ह शब्दों को परिभाषित करें। लैंडमार्क क्या होता है? और this is a helping mark, ये एक लैंडमार्क मदद करता है, helping mark which is usually cut into a wall recording exact helping for future reference. Landmark क्या होता है कि अगर आपने कहीं भी कुछ लैंडमार्क बना के रखा तो वो आपको हेल्प करता है फ्यूचर में, आप वहाँ इजीली पहुँच जाओगे। ओके, अगर कोई फॉरेस्ट जाने का रास्ता आपको खोजना और वहाँ लैंडमार्क पहले से दिया हुआ तो आप इजीली पहुँचोगे, नहीं होगा तो आप भटकते रह जाओगे। ये होता है लैंडमार्क। नेक्स्ट है ये वाला, I think yes, define the term target. Target को डिफाइन तो कर देंगे बट उन्होंने स्पेसिफिक नहीं आया था कि कौन से टारगेट को डिफाइन करें। और बुक में एफ सी बी सी में तो ऐसा कोई टारगेट का बात है नहीं, टारगेट अगर वेपन ट्रेनिंग में पूछता तो अलग बात है। ओके, इस तरह का question out of the book बोलो तो मिल जाते हैं आपको। ओके, ये सब में भी चेंज हो जाए नेक्स्ट टाइम पे। सो टारगेट को आप, इसका आंसर आप अपने से भी जो लिखोगे वो भी सही है। ओके, एंड इसका आंसर कहीं भी आप ये नहीं बोल सकते कि मेरा आंसर गलत है, कि मेरा आंसर सही है, कोई नहीं बोल सकता टारगेट का। ओके, एक तो हो गया, देखिए एक जो टारगेट क्या होता, target is a basic thought होता हम लोग का, थॉट या फिर बोलो अचीव करना चाहता हूँ of human being which they want to accomplish in their life. Means human being का एक थॉट होता है जो वो अपने लाइफ में अचीव करना चाहते हैं, टारगेट किसी चीज़ को बना के। ये तो एक जनरल आंसर हुआ। एंड आप जो एफ सी बी सी टॉपिक में टारगेट मतलब क्या होता है, इंडिकेशन ऑफ टारगेट, ये एक टॉपिक है, टॉपिक नहीं, इंडिकेशन ऑफ टारगेट। टारगेट को हम लोग कैसे दिखाते हैं, इजी टारगेट, जैसे हमने अभी जस्ट पढ़ा ग्रेड, उसी से टारगेट को दिखाते हैं। तो मे बी आप वो भी आंसर लिख सकते हो, कोई दिक्कत होगा नहीं। सो इसका answer you can write anything, जो भी आप लिखोगे। सिक्स नंबर क्या है, uh, इसका इंग्लिश तो मिसिंग है बट आंसर में या फिर आपको आप देख लीजिएगा पेपर में जजिंग डिस्टेंस लिखा हुआ। जजिंग, जजिंग डिस्टेंस कितने प्रकार के होते हैं हम लोग सब जानते हैं, छह तरीके के होते हैं जजिंग डिस्टेंस। नेक्स्ट है twenty seven, we can measure how many degree with a bare hand. हम अपने खाली हाथ मतलब नंगे हाथों से, अब मेरे इस हाथ से आप कितना डिग्री माप सकते हो, ऑप्शन है nineteen degree, तीस degree, अस्सी डिग्री, नन ऑफ दिस। आप मैंने इस पर एक, अ, शॉर्ट्स भी बनाया था, आप अगर आपने देखा होगा तो आपको वो आंसर पता होगा। प्रैक्टिकल में भी पूछा जाता है, हम अपने नंगे हाथ से कितना डिग्री मापते हैं, हाईएस्ट डिग्री उन्नीस डिग्री होता है। ओके, कितना, अ, चार डिग्री तो मापते हैं, तीन, आठ, बारह और उन्नीस। ओके, क्लियर है। और सबसे कम तीन डिग्री, वो भी क्वेश्चन में है, आगे देखते हैं हम। नेक्स्ट है twenty eight, which of the following are types of section formation. इनमें से कौन सा सेक्शन फॉर्मेशन है, file formation, diamond formation, single file formation या all of the, all of this. So right है ऑल ऑफ दिस, ये सारे ही सेक्शन के फॉर्मेशन है। ओके, नेक्स्ट है which hand is use to show measure degree while indicating target. लक्ष्य को इंगित करते समय डिग्री किस हाथ से हम लोग उपयोग करते हैं, किस हाथ से हम लोग बताते हैं डिग्री को। राइट आंसर क्या है, आई होप आपको पता होगा, अगर आपने भी वो शॉर्ट देखा होगा तो आपको वो पता है। हम लोग डिग्री हमेशा अपने लेफ्ट हैंड से बताते हैं। ओके, ये कितना डिग्री है, उन्नीस डिग्री। क्लियर है, आई होप आपको, अ, पता होगा, नहीं है तो मस्ट, अ, फॉलो आवर चैनल, आपको इस तरह के इंटरेस्टिंग, अ, चीज़ें, छोटी-छोटी चीज़ें आपको शॉर्ट्स में या फिर कम्युनिटी पोस्ट में मिल जाएगा, जिससे भी आप अगर वो भी करोगे ना तो आपको मे भी आपको एग्जाम में वो आ ही जाते हैं। नेक्स्ट हम लोग थर्टी नंबर चलिए देखते हैं नेक्स्ट पेज में। Thirty number, okay, twenty nine number तो हमने भी देखा, लेफ्ट हैंड होगा। थर्टी नंबर क्या है, uh, what is a bracketing use for. Bracketing क्यों यूज करते हैं, ब्रैकेटिंग क्या है, एक सेक्शन फॉर्मेशन है या जजिंग डिस्टेंस है या नन ऑफ दिस है। तीन ही ऑप्शन है देखिए इसमें, ऑप्शन जनरली चार होते हैं, इन्होंने तीन ऑप्शन दे दिया, कोई बात नहीं। चलिए पेपर ये तो वैसे भी नहीं कैंसिल हो गया, अच्छा हुआ। चलिए what is a bracketing use, bracketing का यूज क्यों करते हैं, हमने जस्ट अभी पढ़ा जजिंग डिस्टेंस में छह तरीके के होते हैं, तो किस लिए होता है ब्रैकेटिंग, जजिंग डिस्टेंस के लिए उपयोग होता है। Next thirty one number, what is a section formation used for surveillance. कौन सा सेक्शन, मैंने आपको कहा ही था पहले भी वीडियो में, सेक्शन फॉर्मेशन का जितने भी टॉपिक है सबको अच्छा से एक बार पढ़ लीजिएगा। सेक्शन छह टाइप के होते हैं, सेक्शन फॉर्मेशन कितने टाइप के होते हैं, छह टाइप के।
ओके, अब उस छह में कौन सा ऐसा टाइप है जो सर्विलांस के लिए अच्छा होता है, निगरानी रखने के लिए? राइट आंसर होगा डायमंड फॉर्मेशन। ओके, कौन सा होता है? डायमंड फॉर्मेशन। जो डायमंड फॉर्मेशन है, डायमंड फॉर्मेशन कैसा होता है? इस तरह का। ओके, दिस इज your diamond formation, यहाँ लीडर रहेगा। अब इसमें देखिए आप चारों तरफ से निगरानी रख सकते हो एंड फायरिंग भी चारों साइड कर सकते हो यहाँ से। ओके, ये है डायमंड फॉर्मेशन, ये this is the best formation बोल सकते हो सर्विलांस के लिए। क्लियर है? नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, I think, uh, yes next question है थर्टी, इसमें थर्टी वन से थर्टी टू। ओके, एंड मैदान कितने प्रकार के होते हैं? Types of ground, types of ground क्या होता है? ओके, ये एक सी सर्टिफिकेट प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, 2021 में आया था आई थिंक। uh, कितने तरह के होते हैं? पाँच, सात, आठ या चार। राइट आंसर होगा चार। क्लियर है? कितने तरह के ग्राउंड होते हैं? चार तरीके के होते हैं। क्या क्या? Broken, dead, flat and high, ये चार ही होते हैं। और आपके बुक में छह या सात दिया हुआ। ओके, थर्टी थ्री नंबर क्या है? Which of the following is sequence of fire control order. निम्नलिखित में से कौन सा अग्नि नियंत्रण आदेश का क्रम है? ग्रीट, ग्रीट तो कुछ है, जी I R T ऐसे तो कुछ है ही नहीं। ग्रुप, ग्रुप ही नहीं होगा। G R I T is a right answer होगा। और जी से क्या होता है? ग्रुप, आर से रेंज, आई से इंडिकेशन ऑफ टारगेट, टी से टाइप्स ऑफ फायर। क्लियर है? और ग्रेड होता है इजी टारगेट को बताने का। Thirty four number, to what degree can you measure without compass. बिना कंपास के आप कितने डिग्री तक माप सकते हो? मतलब सीधा क्वेश्चन, इनडायरेक्टली क्वेश्चन पूछा है, आप अपने हाथ से कितना डिग्री माप लोगे? ऑप्शन ध्यान से पढ़िए, पाँच, छः, तीन, बारह। अब क्वेश्चन को एक बार ध्यान से पूछिए तो हिंदी वाला पढ़िए, बिना कंपास के आप कितने डिग्री तक, यहाँ पर आप देखिए तक लिखा हुआ, मतलब लास्ट आप कितने डिग्री तक माप सकते हो अपने हाथ से। हाथ लिखा हुआ तो नहीं है बट उधर ही इंडि-, इंडिकेट कर रहा है, क्योंकि बिना कंपास का आप डिग्री किससे मापते हो? हाथ से। अब हाथ से सबसे ज्यादा डिग्री मापते हैं हम लोग उन्नीस डिग्री, बट उन्नीस डिग्री तो ऑप्शन में है नहीं। अब उन्नीस डिग्री से कम क्या होता है? बारह degree, this is a twelve degree. Okay, so अब ट्वेल्व डिग्री ही माप जाते हैं हाईएस्ट, बिना, बिना कंपास के माप सकते हैं। थर्टी फिफ्थ नंबर क्या पूछा? Signal with weapons is a type of, हथियारों के साथ सिंगल एक प्रकार है। सिंगल के तीन टाइप होते हैं। ओके, एक होता है हाथ से, ओके, हाथ से देना, हाथ से सिंगल करना, एक होता है वेपन से, एक होता है विस्लिंग। क्लियर है? अब बताइए जो वेपन है वो क्या है? फील्ड ऑफ सिग्नल है। ओके, क्रोलिंग थोड़ी होता है, फायर एंड मूव नहीं होता, फील्ड सिग्नल होता। Here we have completed FCBC का पूरा कंप्लीट हो गया। अब हम लोग आगे का देखते हैं इन्फेंट्री बटालियन का। ओके।
नेक्स्ट जो टॉपिक है वो देखेंगे हम लोग इन्फेंट्री वेपन एंड इक्विपमेंट से। ओके, तो चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या है। Name types of battalion support weapon. Battalion समर्थन हथियार का प्रकार का नाम बताना, नाम बताना बटालियन सपोर्ट वेपन का आपका। ओके, आई थिंक ये 2 नंबर का था, तो आपको 2 नंबर का तो थोड़ा ज़्यादा ही लिखना होगा, 5-6 लिख दीजिएगा। अ, eighty one M M mortar, eighty G M, okay, L M G, A G L, eighty four M M R L या C M G. Eighty G M का फुल फॉर्म आपको eighty G M, A G L, L M G का फुल फॉर्म पता होना चाहिए। एंड अगर आपने हमारे फुल फॉर्म वाला वीडियो नहीं देखा उसको जरूर देखें। इस बार जो क्वेश्चन आया ना उसमें उस फुल फॉर्म में आप चेक कर सकते हो, आ, दो, दो तो मिल ही जाएंगे आपको। ओके, 3 था, 3 में से 2 मिल रहा है वहाँ, आप, अ, देख सकते हो। नेक्स्ट है 37 number, what is the role of infantry in army. Infantry का क्या रोल होता है आर्मी में, सेना में, से, पैदल सेना की क्या भूमिका है। आंसर, हम्म, फर्स्ट नंबर क्या है, infantry engage with the enemy in close range combat. जो इन्फेंट्री होता है वो एंगेज होता है क्लोज रेंज बैटल में। इन्फेंट्री बोलते किसको आपको वो, आ, समझना है। हिंदी में देखिए पैदल सेना, आप आर्मी में जाते हो एक इन्फेंट्री होता है, दूसरा आर्टिलरी होता है। आप कारगिल वॉर देखे होगे, फिल्म भी देखा होगा, जिसमें इन्फेंट्री क्या होता है आगे जाती है, पहाड़ चढ़ती है, और वहीं इन्फेंट्री, अ, सॉरी आर्टिलरी पीछे से गोला बरसाती है। ओके, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। इन्फेंट्री आगे जाती है, गुत्थम गुत्था की लड़ाई करती है हाथों से, और आर्टिलरी पीछे से कैनन, अ, फायर करती है। सो इन्फेंट्री होता है क्लोज रेंज बैटल करता है, एंड जो इन्फेंट्री होता है वो, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, एंड एज द आर्टिलरी तो और भी प्ले, अच्छा रोल करता है। नेक्स्ट है infantry fight with the enemy in ground. Infantry fight करता है ग्राउंड पे, ओके, एनिमी के साथ। नेक्स्ट है infantry plays the vital role during the war, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट है ये जनरल नॉलेज है, infantry is also called a queen of war. Infantry को हम लोग क्वीन ऑफ वॉर बोलते हैं, एंड जो आर्टिलरी, आर्टिलरी है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, गॉड ऑफ वॉर। आर्टिलरी को गॉड ऑफ वॉर बोलते हैं एंड इन्फेंट्री को क्वीन ऑफ वॉर। क्लियर है? एंड, uh, नेक्स्ट है yes L M G, write the full abbreviation. L M G का फुल फॉर्म क्या होता है, light machine gun. I hope इसका तो पता ही होगा। नेक्स्ट है एम एम जी। एम एम जी का क्या होगा, हैवी मशीन गन। क्लियर है? Number name types of ammunition of INSAS rifle. जो इंसास राइफल है 5.56 एम एम इंसास राइफल जहां बोल दिया आपको 5.56 एम एम याद कर लेना दिमाग में। 5.56 एम एम इंसास राइफल के कितने तरह के एम्यूनिशन फायर करते हैं। There are 4 types of ammunition of INSAS rifle. INSAS, INSAS rifle से 4 तरह के हम लोग, अ, एम्यूनिशन फायर कर सकते हैं। क्या क्या, ball round, tracer round, blank round and S D cartridge. Clear है? नेक्स्ट है 40 नंबर, What is the full form of A I? अभी तो ए आई चलन में है हर जगह। ए आई का फुल फॉर्म क्या होता है? आर्टिफिशियल एयरक्राफ्ट इंटेलिजेंसी या बी नंबर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी या एयरफोर्स इंटेलिजेंसी। वेरी गुड, इसका आंसर होगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी। क्लियर है, सबको पता होगा ए आई। नेक्स्ट जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुझे बहुत ही अच्छा लगा ये वाला क्वेश्चन देख के, 41 नंबर, जो बहुत कैडेट इसमें गलत भी कर सकते हैं, ध्यान से पढ़ना। Effective range of 7.62 M M S L R, S L R का इफेक्टिव रेंज कितना होता है? 500 यार्ड, 300 यार्ड या 275 यार्ड, नन ऑफ दिस। हमने बुक में या कहीं भी हो दो तरह के आंसर पढ़ा है। एस एल आर में 300 भी होता है, 275 भी होता है, बट यहाँ दोनों दिया हुआ, आपको ये ध्यान रखना है, 300 होता है यार्ड्स एंड 275 होता है मीटर। क्लियर है? तो राइट आंसर क्या होगा? 300 यार्ड्स। यहाँ अगर 275 यार्ड होता तो फिर वो भी होता है या आंसर, ओके, 275 मीटर होता है एंड 300 यार्ड्स में होता है। नेक्स्ट है weight of 7.62 M M rifle without magazine. बिना मैगजीन के राइफल का वेट कितना होता है? 7.62 M M S L R का 4.4 के जी। ओके, नेक्स्ट है calibre of 5.56 M M is, again calibre क्या होता है? कैलिबर वही होता है जो उसका प्रीफिक्स में यूज होता है, जो बोल रहा है 5.56 एम एम, तो 5.56 एम एम ही होगा कैलिबर। 43 नंबर में ऑप्शन ए, 42 में सी ऑप्शन 4.4 के जी एंड 41 में ऑप्शन बी 300 यार्ड। सी क्यों नहीं हुआ? क्योंकि वहाँ यार्ड्स है, 275 मीटर होता। 40 number B artificial intelligence. Clear हो गया। नेक्स्ट हम लोग अभी मिलिट्री हिस्ट्री का करेंगे। ओके, 44 number, write 3 types of war. तीन तरीके के वॉर लिखे हैं। युद्ध, युद्ध के कितने पर, आ, तरीके होते हैं? तीन, तीनों के टाइप्स लिखना है या फिर थोड़ा सा डिटेल्स में, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। एब्सोल्यूट वॉर, क्योंकि आप ज़्यादा लिखने जाओगे आपको आगे भी टाइम को भी मेंटेन रखना है ना। एब्सोल्यूट वॉर, पूर्ण युद्ध। एब्सोल्यूट वॉर मतलब फुल फ्लेज वॉर। क्या होता है? It is unrestricted and unregulated war. कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, कोई कहीं भी घुस सकता है, कोई किसी को भी मार सकता है। पूर्ण युद्ध जैसे अभी करंटली चल रहा है। एग्जाम्पल में आप दे सकते हो Israel Hamas, okay, Israel Hamas war, okay. जैसे आगे का आ, दिया हुआ था इजराइल हमास, आप यहाँ भी लिख सकते हो Israel and Hamas. And Russia Ukraine में भी सेम हो रहा है, एब्सोल्यूट वॉर। जब कोई दो नेशन फुल फ्लेज फाइटिंग करते हैं ना तो उसको बोलते हैं वॉर। वॉर हमने जस्ट आगे पढ़ा, उसी से रिलेटेड है एब्सोल्यूट वॉर। नेक्स्ट है एग्नोस्टिक फाइटिंग, पीड़ादायक युद्ध। ये होता है रेगुलेटेड अकॉर्डिंग टू नॉर्म्स, कुछ कंडीशन पे फाइटिंग होता है ये।
एंड नेक्स्ट है इंस्ट्रूमेंटल वॉर, ये it may और मे नॉट बी रेस्ट्रिक्टेड, ये रेस्ट्रिक्टेड भी हो सकता है नहीं भी हो सकता है। क्लियर है, ये तीन तरह के फायरिंग होते हैं। फोर्टी फिफ्थ नंबर क्या है, name the war and the years in which India Pakistan was having for till date after independence India's freedom. India के भारत का आज़ादी के बाद से आज तक उन युद्धों और वर्षों के नाम बताए जिसमें भारत पाक युद्ध लड़े गए हैं। भारत और पाकिस्तान के युद्ध लिखना है जो इंडिपेंडेंस के बाद हुआ। तो सबसे पहला इंडिपेंडेंस के बाद हुआ कश्मीर वॉर, आप बोल सकते हो 1947 से 1948। आ, बहुत जगह इसको मेंशन किया जाता है, बहुत जगह नहीं भी लिखा जाता कश्मीर वॉर का, आप लिख दोगे तो भी कोई फर्क, आ, कोई इफेक्ट नहीं होगा ज़्यादा, ठीक है। नेक्स्ट है इंडो पाक वॉर 1965 में हुआ और बासठ में हम लोग चाइना के साथ लड़े थे। इंडो पाक वॉर या बांग्लादेश लिबरेशन 1971 में, सियाचिन कॉन्फ्लिक्ट उन्नीस सौ चौरासी से 2003 तक। नेक्स्ट है कारगिल वॉर 1999। ओके, डी नंबर आप नया है थोड़ा इसको जरूर लिखिएगा, सियाचिन कॉन्फ्लिक्ट उन्नीस सौ चौरासी से 2003, ऑपरेशन मेघदूत उन्नीस सौ चौरासी में ही तो हुआ था, आगे मिलेगा आपको वो भी, तो इस वजह से ये भी इंपॉर्टेंट है। आप ये ऐड करोगे तो आपको आपका आंसर और अच्छा रहेगा दूसरों से। क्लियर है। नेक्स्ट है forty fifth number, full form A L C. A L C का क्या फुल फॉर्म होता है? Advance leadership camp, B L C basic leadership camp. C number S N I C, क्या होता है एस एन आई सी का full form? Special national integration camp. अगर आप, अ, हमारे चैनल में एक वीडियो है हंड्रेड, हंड्रेड इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म, आप उसको देख लीजिएगा, देखिएगा उसमें ये सारे मिल, आपको मिलेंगे। I would suggest कि आप एक बार उस पर गो थ्रू हो जाइए, देख लीजिएगा बस उसको, तो आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट है forty seven number, write down about operation Meghdoot. जो सियाचिन ग्लेशियर में हुआ ना ऑपरेशन मेघदूत, उसके बारे में लिखना है। सो सियाचिन ग्लेशियर में उन्नीस सौ चौरासी से 2003 तक फाइट होते रहे हैं। क्या ऑप्शन है? It was a code name, code name of Indian army to take full control of Siachen glacier. Second number, it was started on the morning of, uh, 13 April 1980। Okay, यहाँ 1980 नहीं 1984 होगा, 1984, four in the highest battlefield of the world. Siachen में 13 अप्रैल 1984 में ये मेघ-, ऑपरेशन मेघदूत स्टार्ट हुआ और ये Meghdoot was the first military offensive of its kind. इस तरह का वॉर या फिर युद्ध वो हाई एल्टीट्यूड पे ये पहला था। ओके, जो ऑपरेशन मेघदूत, और इसको किसने लीड किया था? लेफ्टिनेंट जनरल प्रेमनाथ हुन ने। ओके, ये भी लिख लीजिए, ये चारों लिख लीजिएगा, या फिर आप अपने से और भी कुछ ऐड करोगे तो वो भी बेस्ट हो जाएगा। आपके पास टाइम है, आप और ज़्यादा लिख सकते हो तो आप इसमें आप ऐड कर सकते हो अपना कुछ।
नेक्स्ट है 48 number, year of Kargil war. Kargil war कब हुआ? सबको तो पता है, 1999, 1999। नेक्स्ट है number of NCC directed in the country is, कितने NCC के डायरेक्टेड हैं सबको पता है, 17। आर्मी डे कब मनाया जाता है? 15 जनवरी। एयरफोर्स डे आपको भी याद रखना है, 8 अक्टूबर। नेवी डे 4 दिसंबर। क्लियर है। नेक्स्ट है 49 number, India China war happen in which war? India China युद्ध कब हुआ? उन्नीस सौ बासठ में। 1965 में तो पाकिस्तान के साथ, 71 में भी पाकिस्तान के साथ। आईएमए देहरादून, ये जो 50 नंबर का क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन तो ठीक है, IMA Dehradun was open in a year, but जो ये ऑप्शन है ये ऑप्शन सब गलत है। ओके, 50 नंबर का ऑप्शन गलत है। आईएमए देहरादून कब ओपन हुआ? इसका आंसर है 1932 में। आप चेक कर सकते हो गूगल में कहीं भी, 1932। ये जो ऑप्शन है चारों मिलते ही नहीं, आसपास में भी नहीं है। ओके, आईएमए देहरादून कब स्टार्ट हुआ? 1932। 51 number, first world war started in the year, पहला विश्व युद्ध कब स्टार्ट हुआ? उन्नीस सौ उनचालीस, पैंतीस या 14 या 19 में? तो राइट आंसर होगा 1914 में। 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ है और कब तक चला है? 14 से 18 तक। और उन्नीस सौ उनचालीस उसमें सेकेंड वर्ल्ड वॉर। क्लियर है? एंड 52 आप एक बार चेक कर लीजिएगा अपने से, इसमें ऑप्शन सब गलत हैं। क्वेश्चन तो ठीक है, चलिए कोई बात दिक्कत नहीं, ऑप्शन सब रॉन्ग है। Fifty two number, which of the following is the most famous point in Dras sector? Dras sector में सबसे प्रसिद्ध बिंदु क्या है? मतलब फेमस जगह बोल सकते हो टोलोलिंग। ये एक ये ना टोलोलिंग के बारे में भी आप पढ़ लीजिएगा, ये मे बी आपका नेक्स्ट टाइम पूछा जाए, नेक्स्ट पेपर जब हो टोलोलिंग के बारे में लिखिए। हर बार पूछता है, ये प्रीवियस ईयर भी है, टोलोलिंग, टाइगर हिल, ये दोनों ही। Next 53 number, where is Bhimbat Bhimbat war memorial? Okay, इसका जो आंसर बोल सकते हो, पहला बात द्रास एंड दिल्ली नहीं होगा इसका, श्रीनगर या लेह में से कोई एक आंसर है। मैं लेह को बता रहा हूँ, आप एक बार अपने से भी चेक कर सकते हो। 53 नंबर को आप चेक जरूर कीजिएगा अपने से, इसका आंसर क्या होता है और कमेंट में बताइएगा। ओके, 53 नंबर का मुझे थोड़ा सा डाउट है 53 में, क्योंकि आप इसका राइट आंसर एग्जैक्ट आंसर कुछ नहीं मिल रहा था, बट लेह मुझे लगा मैप में देखने के बाद, तो इस वजह से मैं लेह बता रहा हूँ। आप लोग एक बार चेक करके कमेंट में ज़रूर बताइएगा। 53 नेक्स्ट हो गया, ये कंप्लीट हो गया। लास्ट कम्युनिकेशन पार्ट 4 का लास्ट है कम्युनिकेशन, 10 नंबर का आया था। हम्म, पहला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा था। What are the different types of communication in the modern day world? आधुनिक विश्व में संचार के विभिन्न तरीके क्या हैं? इसका answer person by person change होगा। मैंने ये आंसर लिखा हूँ, मुझे अच्छा ये लगा, आपको आपका आंसर कुछ और हो सकता। मैक्सिमम लोग क्या लिखेंगे इसका आंसर, मैक्सिमम कैडेट क्या लिखेंगे, रिटर्न, रिटर्न होता है, written communication, like and sign communication and वगैरह वगैरह, इस तरह के कम्युनिकेशन लिखेंगे। बट आप अगर ये लिखोगे तो it is something different than others, so maybe आप थोड़ा कुछ और लगेगा। क्या है वर्बल? वर्बल क्या होता है? It is the most verbal जो इसमें जब हम लोग मुंह से जो बोलते हैं, बस वर्ड चेंज है और कुछ चेंज नहीं है, एक वर्ड ही आपका कोई आंसर को अलग बना देता है। It is the most obvious of the different types of communication, ये सबसे कॉमन है, अलग तरह के सर, अलग सब कम्युनिकेशन से, अलग सारे कम्युनिकेशन से एक अलग तरह का है। इट यूटिलाइज द स्पोकन। पहला है वर्बल। वर्बल मतलब वही जो हम लोग मुंह से बोलते हैं। हम देखिए सेम है बट थोड़ा वर्ड डिफरेंस है, वर्ड डिफरेंस ही आपके आंसर को अलग बनाएगा दूसरों के आंसर से। मोस्ट ऑब्वियस है, मोस्ट कॉमन बोला जाता है डिफरेंट टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन से। यूटिलाइज स्पोकन वर्ड होता है बातें करना या अदर फेस टू फेस और रिमोटली। नेक्स्ट है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, जिसमें हम लोग बातें नहीं करते, साइन लैंग्वेज यूज करते हैं। In this people are open communication through official, through the facial expression. Sorry, यहाँ ऑफिशियल नहीं होगा, यहाँ फेशियल होगा, F S C I A L, facial expression, hand gesture and posture etcetera. जब हम अपने हैंड, हैंड से बताते हैं इधर आओ या लाइक दिस, फेशियल एक्सप्रेशन से, वो नॉन वर्बल कहलाते हैं। नेक्स्ट ये तीन तरीके के होते हैं। अब इसी तीन को ही अलग-अलग भागों में बांटा गया है। आप लिखोगे, अ, हैंड से साइन कम्युनिकेशन करना एक पॉइंट बना सकते हो आप, फेस से कम्युनिकेशन आप वो एक पॉइंट ज़्यादा दिखाने के लिए कर सकते हो, अदरवाइज इसी में सब आ जा रहे हैं। विजुअल कम्युनिकेशन, विजुअल जो हम लोग सोच के करते हैं या फिर दिखा के करते हैं। इट इंक्लूड साइन भी होता है, maps, drawing, it helps to make remember any topics. Visual से क्या होता है कि आपको टॉपिक ज़्यादा अच्छा से याद रहता है। अब इसके कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी थे, ये 5 नंबर का आया था आई थिंक, यस। और इसके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखते हैं, 54 तो हो गया हमारा, अभी जस्ट पढ़ा, तीन, सॉरी तीन नंबर का है ये, दिस इज थ्री, तीन नंबर का क्वेश्चन है ये, कितना, 3 नंबर का, क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं हम, NPRC radio set has a weight of, NPRC का वेट कितना होता है? अगर आप चेक करोगे तो इसका वेट दिखाता है 6.2 केजी। क्या हुआ, वेट कितना दिखाता है, 6.2 केजी, ओके, बट यहाँ 6.2 है नहीं, तो इसलिए none of this is the right answer होगा। Chat GPT and Bard are types of, chat GPT और बार्ड के क्या क्या के टाइप हैं? कंप्यूटर है चैट जीपीटी, कार्स है, none of this. Artificial intelligence AI है ना चैट जीपीटी। नेक्स्ट है how many types of satellite are there based on their uses. Okay, उपयोग के आधार पर कितने प्रकार के उपग्रह हैं? राइट आंसर होगा नौ। नौ आप बोल सकते हैं आर्टिफिशियल जो कृत्रिम उपग्रह है वो नौ तो हम लोग यूज करते हैं टाइप्स ऑफ। ओके, अदरवाइज आप दो तरीके के होते हैं, एक तो जो मैन मेड हुआ जो हम लोग बना के भेजते हैं, और एक जो नेचर में हुआ, दो तरीके के होते हैं, बट यूज के टाइप पे वो होता है नौ तरह के। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। And we have completed our part four. Part four को आप हमने कंप्लीट कर लिया है। अब आपको क्या करना है ना, आपके पास आपका, आप अपने से भी कुछ आंसर लिखिएगा और आप इसका भी आंसर देखिएगा, मैंने जो आंसर लिखा उसको मिला के आप एक अपना एक और अच्छा आंसर बना सकते हो जो अलग होगा सबसे। जितना आपका आंसर और थोड़ा अलग रहेगा दूसरों से तो आपको अच्छा नंबर मिलेगा, मार्क्स मिलेगा। ओके, आई होप आपको पूरा समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट पार्ट में हम लोग कंप्लीट करेंगे पूरा कॉमन सब्जेक्ट को। Okay, thanks for watching. Jai Hind to everyone.